आप कैसे हैं इसी बात को हम अलग-अलग तरिकों से कैसे पूछ सकते हैं आज हम सीखेंगे और आप अपने क्लास्मेट को अपने फ्रेंड को रोजाना मिल रहे हैं and you are asking the same thing and in the same manner how are you, how are you, तो सामने से भी तो वही जबाब आता है I'm fine, I'm fine, तो एकी चीज बोल बोल के हम लोग बोर हो जाते हैं और same चीज यही होता है जब हम when we are the professional हम अपने कुलिक से पूछते हैं how are you, तो यही गिसाफ़ पिटा हम पूछते हैं because how are you is a formal way of asking how are you क्या है एक formal तरीका है कि आप कैसे हैं लेकिन हम अपने कुलिक से जिनके साथ हम काम करते हैं उनसे हम किसी भी informal तरीके से पूछ सकते हैं यह क्या देता है हमें energy देता है ठीक है ना तो आज हम सीखेंगे कि what are the different ways of asking how are you, the first one is how are you doing, ठीक है आप क्या पुछेंगे how are you doing, या आर यहां से omit कर सकते हैं and you can say how are you doing, जल्दी से बोलना हो तो आप क्या बोलेंगे hello Ram how are you doing, तो वहां से जबाब आएगा pretty good, या pretty good, thanks for asking, या वो बोल सकता है good, thank you, next one is how have you been, आप कैसे हैं, this is asked, जब आपका friend काफी, मतलब duration के बाद मिला हो, कि आप इस समय क्या कर थे इन दिनों के भी, तो आपको जवाब दे सकता है I have been doing great, कि इस समय मैं बढ़िया था, I was fine during this time the next is, the third one is, how have you been up to, how have you been up to, the third way is asking, how have you been up to, up to, जब आप इसके साथ up to लगा देंगे, तो इसका मतलब, you want to get more information, आपने friend से और colleague से, you want to get more information, that what he was doing between these time intervals, जब से आपने उसको देखा नहीं है, तब से वो क्या कर रहा था, तो उधर से जवाब दे सकता है, I have been better, या I have been doing great, या I have been busy, और वहाँ से वो elaborate कर सकता है, I have been busy, in preparing for SSC exams, banking exams, or my four, जो भी 10th class, 12th class, जिस पकार से वो जवाब देना चाहता है, he can answer, it depends upon, जो answer दे रहा है, the next is, fourth, चोथा method क्या है, how do you do, क्या तरीका है, आप, जब आप अपने friend को मिलते हैं, आप अपने colleague को पूछते हैं, how do you do, तो वहाँ से जवाब दे सकता है, fine, thank you, ठीक है, इस तरीके से आप बोल सकते हैं, the same way, इसको और छोड़े तरीके से आप बोल सकते हैं, howdy, क्या बोल सकते है है, howdy, तो howdy का मतलब भी यही होता है, how do you do, ठीक है जी, the next is, what's going on, आप अपने friend से मिले, and you'll ask, what's going on, तो वो बोलेगा, just revising my chapter, या कुछ नया नहीं चल रहा हूँ, उसकी जिंदगी में, तो बोलेगा, nothing new, ठीक है, या वो यह भी बोल सकता है, same old, same old, मतलब वही पुराना घिसा पीटा, ऐसे बोलते हैं ना हम लोग, तो उसी प्रकार से, इस प्रकार से आप जवाब दे सकते हैं, या nothing new, worried about seasonal test or report or result, suppose you met your friend, early in the morning, और आपने अपने friend से पुछा है, राम, what's going on, तो बोलेगा, यार, I am very much worried about our seasonal test report, यहाँ पी test आरा चीए था, seasonal test report, तो इस प्रकार से answer दे सकते हैं, the next is, what's new, क्या नया चल रहा है, तो वहाँ से जवाब आएगा, nothing much, just worried about our unit test, जो जिस प्रकार की स्थिती मनोदशा होती है, he'll answer according to his wish, अपने according वो answer देगा, the next is, eighth, what's up, क्या बोलेंगे, what's up, बोलके देखिए, यह बहुत informal तरीके हैं यह, मतलब हम अपने friend को ह बोल सकते हैं, यह आपने colleague को बोल सकते हैं, जिसके साथ हमारी घनिष्ट मित्रता है, these are the informal ways, we can't ask our teachers, our bosses, हम उन लोगों से अपने senior से यह सारी चीज़े नहीं बोल सकते हैं, what's up, ठीक है, यह और भी, what's up, ठीक है, what's cooking, तो इसका मतलब यही होता है, कि आप उनसे पूछ रह है, कैसे चल रहा है, ठीक है न, तो वो बोलेगा, उदर से, nothing's up, ठीक है, nothing new, इस तरीके से आप जवाब दे सकते हैं, the next one is, how's it going, नुवा तरीका है, आप क्या बोल सकते हैं, how's it going, तो इस तरीके से इसको यह नहीं बोलना है, how is it going, this is the wrong, आपको क्या बोलना है, how's it, how's it, how is it going, how's it going, बोलेगा, it's going fine, वो बोलेगा, fine, thank you, तो जो जवाब देना है, he can answer, the next and the last one is, आप किसी से पूछ सकते हैं, how's life, how's life, how's life, how's life, बोलने की पैक्टिस किजिए, यह सारे चीज़े एक बार में नहीं आती हैं, you have to repeat again and again, how's life, तो वहाँ से जवाब बोल सकता है, wonderful, ब awesome, यह क्या है, अवे सब नहीं बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, awesome, मतलब बहुती, आनन्द पुरुवक, बिल्कूल, full of energy, great, amazing, brilliant, या कुछ लोग ऐसे ही boring type को होंगे, वो बोलेंगे, same old, same old, ठीक है न, तो प्यारे बच्चों, आज हमने किया, what are the different ways of asking, how are you, so यदि आपक लाइक कीजे, कमेंट कीजे, till then take care और पढ़ते रहे, bye